आपके पडोस में ही 36 गड़ है वहाँ 15 साल बीजेपी की सरकार रही हाल में ही वहाँ के लोगों ने फिर से बाजपा को भारी बंग बत्चे चुन लिया और आज 36 गड़ की सरकार एक आदिवासी मुख्यमंत्री आदिवासी बेटा उस सरकार को चला रहा है पीजेपी 36 गड़ को समार रही है वहाँ दान किसानों से बड़ी मात्रा में धान खरीदा जाता है तान किसानों को रिकॉर्ड पैसा भी दिया जाता है यहाँ नबरंग पूर से तो 36 गड़ 25-60 किलोमेटर की दूरी है वहाँ भाजपा सरकार 3100 रुपिया चुनिए तीन हजार एकसो रुपिया प्रति क्विंटल पर दान खरीद करती है जबकि यहाँ उडिसा में धान की खरीद सिरफ 2100 रुपिया में होती है इसलिए उडिसा भाजपने गोच्णा की है कि हाँ बीजेपी की सरकार बनने के दूसरे ही दिन 3100 रुपिया प्रति क्विंटल दान खरीदा जाएगा बोलो भारत माता की बोलो बडिया काम हो रहा एक ने हो रहा है आपको फरोस है की नहीं है हर किसान को फायदा होगा की नहीं होगा है ये मोदी की गारंटी है की नहीं है